वेलकम बेक मैं मोहम्मद आज की इस वीडियो में हम एडवांस एक्सल के जो है परसेंट रैंक यह फंक्शन्स कवर करेंगे साथी मैं यह फंक्शन्स की कुछ ट्रीक्स में आपके साथ शेयर करूँगा तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को इन तक जरूर देखें अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस कीजिए सब्सक्राइब के बटन के बदो में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करके ऑल का जो ऑफशन है ऑल नोटिफिकेशन का उसको प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जो भी नए वीडिये अप्लोड करूँ वो आपको वक्त पे मिलें रैंक फंक्शन यह फंक्शन जो है दिये गए डेटा सेट में से as a percentage of data set किसी value का rank calculate किया जाता है यह function के तीन argument है first array जो कि एक data set होता है और जो कि एक numeric values होना चाहिए x यह value है जिसका आपको rank मालूम करना है significant यह optional value है जो कि identify करेंगी number of significant digit for the return percentage example की लिए मैंने यहाँ पर एक data set रखाऊं और यह cell में हम यह function apply करेंगे is equal to percent rank bracket open अभी हम यहाँ पर array मांग रहा है array मतलब की data set तो जो कि हमने data set हमारी values है a11 से लेके a20 तक उसके बाद हम comma देंगे x x मतलब जिस value का हमको यहाँ पर जो है rank पता करना है वो तो हम यहाँ पर इसको देंगे 3 यह select करेंगे और उसके बाद significance जो है वो optional है तो हम उसको यहाँ पर omit कर देंगे bracket को close करके enterprise करेंगे result आपके सामने आज का वीडियो कैसा लगा यह मुझे नीचे comment में बताए जिनको पसंद आया है वो like करते जिने पसंद नहीं आया है वो unlike share भी कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है साथी में यह वीडियो आप आपके फ्रेंड के साथ शेयर करें जिने ज़र्वत है उनके साथ और नए लोग जिनोंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो आज ही सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब के बटन कर दो